हाँ।
ई टेंडरिंग का कोनी बेरा? यह बड़ी बात है, आपने बेरा है जी?
ना भाई मने भी
ई टेंडरिंग की कौन सी चिड़िया है, बेरा है?
ना कौन
ये देखो भाई, इन ई टेंडरिंग वाली चिड़िया का बेरा ही कौन कौन सी है।
पढ़े नहीं
नहीं है जो सरपंचा की बहू है वह गाना गाया करेंगे, बोले नंगड़ा का ब्याह दी, नंगड़ा का ब्याह दी, और फिर सरपंच ने कहा करेंगे बोले इतना नंगड़ क्यों कर लगे। तो ये तो मामला उलझा दिया। जिन सरपंचा ने काम करना था गांव का विकास का, और वह भाई नंगड़ गा, गाना के ऊपर उन्हें नाचना पड़ रहा है।
हरियाणा की जनता आंख खोल करके समझ ले, सरपंच ये चीज दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, इसको ये आपको मिसगाइड किया जा रहा है, ये आपको झूठ और भ्रम फैलाया जा रहा है। तरीका चेंज हो गया, कमीशन बंद हो गया, केवल इतना सा मामला है। मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा, देखो अपने मैंने जो ये बताया, किसी के बहकावे में आने की जरूरत नहीं है। आप सोचोगे आम जनता जो है इस कदम के, सरकार के ने जो ये कदम उठाया है, हरियाणा की आम जनता इसके साथ है और इसमें घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है कि भाई तारी वोट काट देंगे सरपंच, ये कर देंगे वो, भाई खाने के मारे आदमी जो है ना अपने पाँव पीट रहे हैं। ठीक है,
ऐसा पहली बार हुआ है सत्रह अठारह सालों में। यू गाना सबने सुना है भाई, ध्यान है, लेकिन भाई ऐसा पहली बार होया है <clears throat> इस बार की योजना में। यानी कि जड़ा भाई सरपंचा की बात करा, पंचा की बात करा, तो ई टेंडरिंग का विरोध बड़ा जबरदस्त तरीका है। चाहे पंचकुला की बात करा, चाहे जींद की बात करा, तो भाई सरकार द्वारा, पुलिस प्रशासन द्वारा पंच और सरपंचा के ऊपर या फिर ई टेंडरिंग का जो विरोध करने वाले जो लोग हैं उनके ऊपर जबरदस्त तरीके से बर्बरता पूर्वक लाठीचार्ज कराया गया। और न्यून का अगर भीड़ा के छत में हाथ ला दिया तो वह कसर भी कोई नहीं छोड़ी, माल की माखी तो ही छोड़ दी सरपंचा के ऊपर। सारे भाइयों ने राम राम, मैं उतारा देसी पत्रकार dharmu मुआना। देसी देख बिना ब्रेक, लाइक शेयर पर गुट्ठा टेक और इस अलग डाल के पंच का लाग जो ढेक। तो पंच साहब पहले तो दर्शकों ने राम राम मान दो।
भाई SANSAR KRANTI के जितने भी दर्शक हैं सबको मेरी हाथ जोड़ के राम राम।
तो रोहित भाई के नाम है?
रोहित मलिक नाम है जी।
अच्छा, नाम ही रोहित है, बेरा तो मैंने पहले ही रोहित पाऊंगा। तो रोहित भाई, गांव कुरड़ और कुरड़ गांव के आप पंच हो भाई।
हाँ जी। जी।
प्रदेश हरियाणा और हरियाणा का जिला जींद, जिला जींद का हल्का सफीदों, सफीदों का गांव कुरड़ गांव के पंच पहली बार ई टेंडरिंग का समर्थन में आए हैं। और ई टेंडरिंग का समर्थन क्यों करे है, टेक्निकल तरीका तो पूछेंगे। और भाई छोटे छोटे बालक भी ई टेंडरिंग ने समझन खातर लो लग लिए हैं। तो रोहित भाई, मसला क्या है जड़ा पूरा प्रदेश में पंच और sarpanch e-tendering का जबरदस्त विरोध कर रहे हैं, लठ खान लग रहे हैं, और ओड़े रोहित भाई ने को है अभी ई टेंडरिंग बढ़िया चीज है।
हाँ जी, देखिए dharmu भाई, मैं ये कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से हरियाणा प्रदेश की जनता को कि सरकार ने जो ये कदम उठाया है ई टेंडरिंग वाला, जो ई टेंडरिंग का कदम है, इसको, इसका मैं समर्थन करता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
माननीय हमारे मंत्री जी हैं देवेंद्र बबली जी, उन्होंने इस काम को करके हरियाणा प्रदेश को एक नई दिशा देने का कार्य किया है, उनका मैं दिल से धन्यवाद भी करना चाहूँगा।
हम्म। हम्म। लेकिन उसके बावजूद भी पंच और सरपंचा का छो क्या तो उठ रहा है। और कई सारी चीज़ हैं, राइट टू रिकॉल की बात करा तो वो पंच और सरपंच के लिए ही लागू क्यों?
एमएलए एमपी और, और मंत्रियों खातर क्या तक नहीं
देखिए इसके लिए आम जनता को आवाज़ उठानी चाहिए, वो सबके लिए लागू होना चाहिए।
हम्म।
जो ठीक काम नहीं करता है तो उसको हटाने की व्यवस्था होनी चाहिए अपने संविधान में।
हम्म हम्म।
इस चीज़ का मैं समर्थन करता हूँ।
तो रोहित भाई कौन सी बात आपने अच्छी लगी ई टेंडरिंग में?
ई टेंडरिंग में आप देखो एक चीज़ है, आ, मेरा मानना ये है कि जो ई टेंडरिंग का जो मुद्दा है, ई टेंडरिंग में क्या होता था कि पहले सरपंचों के पास में एक पावर दी जा रही थी कि 20 से 25 लाख रुपए लगभग जो है इतने के काम जो है वो अपनी मर्जी से किसी भी ठेकेदार को चुन करके और उनको ठेका दे करके अपनी मनपसंद ठेकेदार को चुन करके उसको ठेका दे के उसमें से कमीशन सेट करके और उसके कमीशन खोरी जो है इसमें होती थी, कमीशन खाने का काम करते थे।
हम्म। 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 हम्म।
अब सरकार ने इस इस कमीशन खोरी पे चोट करी है और इस कमीशन खोरी को बंद करने के लिए ई टेंडरिंग को लेकर के आए हैं।
अच्छा।
मैं भाजपा सरकार का और हरियाणा सरकार का दिल से धन्यवाद करता हूं इस बार।
नहीं रोहित भाई लेकिन इस तरह जो मान लिया आपने कहा अभी कमीशन खोरी इस तरह बड़े कमीशन खोर बड़े अधिकारी भी तो हो सके हैं।
जी
देखो ईमानदार अधिकारी भी हैं और बड़े बड़े कमीशन खोर अधिकारी भी हैं।
जी।
तो ई टेंडरिंग का जो दो लाख तक का सरपंच का दौरा अधिकार छोड़ा है उस तो ऊपर चीफ तक जाने जाने पच्चीस लाख तक का जो टेंडर है वो चीफ के उसमें छोड़ दिया। तो और भी तो गड़बड़ हो सके है।
देखिए गड़बड़ आप कह रहे हैं गड़बड़ तो जिसकी नीयत नहीं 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 मैं ये ये नहीं कहना चाह रहा।
क्या सरपंच गड़बड़ कर सके है? हम्म।
सारे सरपंच भाई हमारे सारे बेईमान नहीं हैं, बहुत सारे ईमानदार भाई भी सरपंच चुन करके आए हैं, वो ईमानदारी से काम भी कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इलेक्शन के खर्च को निकालने के लिए या कुछ भी अपना काम जो है बोलते हैं खुल करके कि भाई इतने पैसे हमने इलेक्शन में लगा दिए या इतने वो कर दिए, वो सारे फिर वो आम जनता के टैक्स द्वारा दिए जाने वाला पैसा है, उसकी लूट मचा रखी है।
हम्म।
ये सरकार ठीक कर रही है ई टेंडरिंग को ला करके, ये जो है नकेल कसने का काम कर रही है कमीशन खोरी पे।
हम्म। रोहित भाई जब तू सरपंच होंदा फिर भी नहीं विरोध करे।
हाँ जी, हम तो ईमानदारी से काम करने वाले आदमी हैं जी। आज आज भी मैं पंच पद पर हूँ, मैं अपना काम ईमानदारी से करूँगा।
हम्म।
हमने कोई लालच नहीं है जी, एक भी रुपये का हमने कोई लालच नहीं है और परमात्मा की दया से दिया हुआ सब कुछ है, दाल रोटी ठीक चल रही है।
अच्छा। चलो।
हमने नहीं चाहिए ये दो नंबर का पैसा और गांव के छत्तीस बिरादरी का पैसा है, गांव का पैसा गांव में लगना चाहिए।
हम्म। चलो रोहित भाई आपने बता रहे थे भाई गांव का जो शमशान भूमि है उसकी जो चार दीवारी है उसका निर्माण कार्य में ई टेंडरिंग के रिजल्ट आने शुरू हो गए हैं वो क्यों कर?
हाँ जी, हाँ। हाँ, वो ऐसा है धर्मू भाई, देखो मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, विशेष तौर पर आप इस चीज़ को समझने का प्रयास करना।
हम्म
एक तरफ तो सरपंच जो हैं वो डिमांड कर रहे हैं कि हमें इतनी बड़ी पावर दे दो, हमें 10 लाख और 20 लाख और 50 लाख तक की लिमिट बना दो, इतनी पावर चाहिए।
हम्म
और दूसरी तरफ जो 2 लाख रुपए तक के काम हैं, मेरे गांव में पहला काम हुआ है वो शमशान घाट के चार दीवारी के निर्माण कार्य का हुआ है।
हम्म।
आपके पीछे हाँ ये
बिल्कुल कैमरामैन वरुण रेड्डी तो कहूंगा भाई दिखा दे एक बार पाछे। वो देखो सामी एडी ठा के दिखा दे थोड़ा जूम करके। वो शमशान भूमि की जो चार दीवारी है इसकी तुम गेले गेले वीडियो भी देखने लग रहे हो किस तरह जो पंच है वो अपने हाथों के लिए ईटा का चूरा करने लग रहा है पार्ले जी के बिस्कुट की तरह ईट टूटने लग रही है। यो कमाल क्यों कर?
यो कमाल ऐसे है जी, कमी पिल्ली ईंट है तो आपने देख ली, देखो ये एक बार जो सी हाथ मारते ईंट टूटे है, वह ईंट अपने कितने दिन लग टिक जाएगी?
पिल्ली ईट है जमा। हम्म। हम्म।
या ये थोड़े दिन पहले बनाई थी दीवार, या पड़ गई, ये फिर बना दी, फिर गिरेंगे, फिर टेंडरिंग, फिर मतलब कमीशन खोरी, ये चक्कर कुचक्कर चलता रहेगा।
हम्म हम्म
इस चीज़ पे पाबंदी लगाने की ज़रूरत है।
ई टेंडरिंग तो लगाम कसी जाओगी इसके ऊपर?
हाँ, ई टेंडरिंग से क्या होगा, ई टेंडरिंग से जो है मनपसंद ठेकेदार से सेटिंग होने में जो है, जो सेटिंग कर करके हाँ उसमें देरी होगी और जो है ऑटोमेटिकली इसमें जो है ऑटोमेटिकली ई टेंडरिंग से किसी किसी भी ठेकेदार के पास जो है ठेका जा सकता है।
देरी लगेगी। हम्म।
और इसमें क्या होगा कि उसमें सेटिंग नहीं हो पाएगी, कमीशन खोरी बंद होगी और अधिकारी इस चीज़ पे संज्ञान लेंगे और काम की गुणवत्ता में सुधार आएगा।
चलो चलो रोहित भाई मैं आपको दोहराऊँगा उससे पहले यहाँ गांव की कुछ महिलाएं भी खड़ी हैं जिन्हें न्यू को नहीं बेरा कि भाई ई टेंडरिंग होवे की है और गांव के काम पहले किसे आकर दे किसी ने कोई खास अनुभव नहीं है, लेकिन थोड़ा सा मैं जानकारी चाहूंगा। राम राम जी। हाँ नहीं जो ये चाह रही ई टेंडरिंग का ज्यादा हाजिर है आपने कुछ बेरा है जी?
ना मन्ने तो कोई का बेरा नहीं।
आपने लग गया है गांव में कुछ काम होगा?
काम तो लागे दिखे है होंदा।
उम्मीद लग गया आपने?
हाँ।
ई टेंडरिंग का कोई नहीं बेरा, यह बड़ी बात है। आपने बेरा है जी?
ना भाई मने भी नहीं
ई टेंडरिंग की कौन सी चिड़िया है बेरा है?
ना कौन
या देखो भाई इन ई टेंडरिंग वाली चिड़िया का बेरा ही कौन कौन सी है।
पढ़े नहीं रहे हम।
हाँ तो न्यू बेरा नहीं गांव में काम होगा कि नहीं होगा?
देखो भाई होगा कि ना भी बना तो लायक तो लायक तो रहा छोरा sarpanch बना था जैसा करे तो।
हाँ लग रहा चलो, लेकिन बड़ी बात क्या है, बड़ी बात क्या है रोहित भाई जो चीज लिकड़ के आई है आ, इन्हें भी नहीं बेरा पावे। हाँ जी।
हाँ जी हम एक साल हो गए सौ दिन का काम कदे दिंदा कोनी हम सारा जाडा बैठे रात पादर नु बता हम बच्चों ने के खुआवांगे हमें गरीबी आदमी हाँ नरेगा का जी।
हम्म हम्म वो मनरेगा का। हम्म
नु बता के खुआवा बड़का न दिहाड़ी हमने पांदी नहीं नरेगा मरता दिंदे नहीं।
बिल्कुल गांव वाले जो गरीब तबका है उनकी अपनी समस्याएं हैं भाई।
हाँ नलका मारा लवांदे नहीं।
हम्म हम्म
हाँ गरीब कमड़ा धोड़ा सारा लवाते तो शीश तो आवे।
बिल्कुल बड़ी बड़ी बात।
हाँ।
रोहित भाई और सीट पे मतलब देवी और सज्जनों दस करोड़ के लिए अगला सवाल। पहले ये हमारा सवाल दो करोड़ का आया करता, फिर ये नौ करोड़ का होया, ये भी दस करोड़ का हो गया।
ठीक है जी। हाँ जी। जी धर्म जी।
तो गांव वाले के गरीब तबका उनकी अपनी समस्याएं हैं।
जी।
गांव की जो महिलाएं हैं नहीं को नहीं मेरा ई टेंडरिंग होवे की है, लेकिन फिलहाल जो सबसे बड़ी समस्या है पूरे प्रदेश की जितनी भी पंचायतें हैं जरा काम शुरू हो जाना चाहिए था और ई टेंडरिंग में सारा सिस्टम उलझ गया और जो सरपंचों की ट्रेनिंग होनी चाहिए थी वह रुकी पड़ी है, आगे जो विकास के काम होने चाहिए थे वह रुके पड़े हैं।
जी।
इस तरह की परिस्थिति में एक पंच आवाज उठावे है और वो ई टेंडरिंग का समर्थन करे है, तो क्या लग गया आपके इस समर्थन करने से क्या बदलाव आएगा?
बदलाव ये है तो मैं तो अपनी बात को सरकार तक पहुंचाना चाहता हूं कि ये जो है किसी के बहकावे में आने की ज़रूरत नहीं है। आप सोचोगे आम जनता जो है इस कदम के सरकार के ने जो ये कदम उठाया है, हरियाणा की आम जनता इसके साथ है और इसमें घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि भाई तारी वोट काट देंगे sarpanch, ये कर देंगे वो, भाई खाने के मारे आदमी जो है ना अपने पाँव पीट रहे हैं, ठीक है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको ये बता रहा हूँ, सारे लोग इसमें भ्रष्ट भी नहीं होते हैं, कुछ ऐसे अपने आपस में भाईचारे में एक एक दूसरे की दावत है या उन्हें जाना पड़े।
हम्म, हम्म, जाना पड़ा है।
बहुत सारे पंचायत सदस्य जो हैं, मेंबर हैं, sarpanch हैं, दबी आवाज़ में मेरे से बात हुई है, वो सारे कहते हैं मेरे और भी मेरे से मिले, लेकिन वो कैमरे के सामने आकर के खुल के बोलना नहीं पसंद करते।
अच्छा, लेकिन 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 रोहित भाई मैं अ, बात पूरी मैं पूछूंगा आप पे, बात आपकी ठीक है भाई, कैमरे का आगे हम नहीं आना चाहते, लेकिन सरकार का जो बर्बरतापूर्वक रवैया है सरपंचा के ऊपर, पंचा के ऊपर लाठी चार्ज करना, या कौन सी अ, सही बात है?
हाँ जी। जी। हाँ। देखिए, इस चीज़ को मैं गलत मानता हूँ।
हम्म
चुने हुए प्रतिनिधि हैं, sarpanch गांव का मुखिया होता है, एक जो है नुमाइंदा है, चुना हुआ प्रतिनिधि है, और उनको एक डंड डंडे से और लाठी से उनको हाँकना, इस प्रकार का व्यवहार उनके साथ में जो है करना, वो चीज़ उसको मैं गलत कहूँगा।
हम्म। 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 पशु पशुओं की तरह। मे, मेरी जब पंचायत मंत्री के साथ इस संदर्भ में बातचीत हुई थी तो मैंने न्यू कहा था कि ये सरपंची सरपंचनी है जो सरपंचा की बहू है वह गाना गाया करेंगे बोले नंगड़ा का ब्यादी नंगड़ा का ब्यादी। और फिर sarpanch ने कहा करेंगे बोले इतना नंगड़ क्यों कर लगे? तो ये तो मामला उलझा दिया। जिन सरपंचा ने काम करना था गांव का विकास का और वह भाई नंगड़ गा, गाने के ऊपर उन्हें नचना पड़ रहा है तो इस तरह ज्यादा बड़ा काम क्या होगा?
ये गाने के ऊपर भी एक चीज़ ध्यान में आई जी, जैसे हालांकि ये विषय थोड़ा दूसरा है, अब अपने हरियाणा की संस्कृति को कुछ कलाकारों ने मिटा दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी कुछ एक मैं देख रहा था यूट्यूब पे कि एक आवाज़ उठाई है, एक वकील महोदय है, उसने एक गाना बना दिया कि भाई भरी कोर्ट में गोली मार देंगे और जज को भी पसीने आ जाएंगे।
हम्म। हाँ, वो उसे। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो भाई ये कोर्ट में, कोर्ट के अंदर, कोर्ट एक बहुत सम्मानजनक जो है वो स्थान होता है, सम्मान का, वहाँ पे लोगों को न्याय मिलता है और वहाँ पे जाकर अगर कोई इस प्रकार के गाने गाता है तो ऐसे कलाकारों को सावधान हो जाना चाहिए और अच्छे गाने बनाने चाहिए।
हाँ, इस तरह की चीज़ें सही नहीं है। बिल्कुल। चलो अ, बिल्कुल रोहित भाई मैं आपकी बात का समर्थन करूं क्योंकि विषयांतर हो जाएगा। हाँ। अरे मैं कलाकारों से भी ये निवेदन करूंगा कि अच्छे गाने बनाओ जो समाज के हित में हो। लेकिन इसके गिले गिले sarpanch ने ऐलान कर दिया कि गामा में सरकार के नुमाइंदों को हम घुसण नहीं देवांगे या मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर यदि गांव में आओगे तो उसको नहीं घुसण देवांगे। इस तरह का ऐलान sarpanch करने लग रहे हैं e-tendering का विरोध करते करते। इसका परिणाम क्या होगा?
देखिए e-tendering पे मैं आपको दोबारा से फिर ये चीज़ समझाना चाहता हूँ। e-tendering हरियाणा की जनता आंख खोल करके समझ ले।
हम्म।
sarpanch ये चीज़ दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि e-tendering से जो है हमारी पावर छीन ली, हमारे को केवल दो, दो लाख रुपए तक की पावर दे दी है, दो लाख से ऊपर हम कुछ नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
ये मामला बिल्कुल गलत है, इसको ये आपको मिसगाइड किया जा रहा है, ये आपको झूठ और भ्रम फैलाया जा रहा है। मैं आपको बताना चाहता हूँ दो लाख से ऊपर के काम जो हैं वो भी होंगे, लेकिन केवल उनका तरीका चेंज हो गया, कमीशन बंद हो गया, केवल इतना सा मामला है। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, देखो अपने मैंने जो ये बताया, देखो ये बिल्कुल भर रहा हूँ जी, और इस झोले में बहुत कुछ है, एक एक करके दिखाऊंगा, सारे एकदम तो नहीं काटूंगा।
तो बता सबूता का झोला भर रहा जमा। हाँ अच्छा ले भाई डोरेमोन की पॉकेट आ गई जो कर यू न्यू झोला भर रहा है। आ, रोहित भाई।
हाँ जी, ये देखो, इसमें मैं आपको दिखाना चाहूँगा अपना जो यहाँ पे शमशान घाट की चार दीवारी में जो गलत निर्माण कार्य हुआ, ये दो लाख से कम का था।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब मुझे इस मामले में इसकी जांच की मैंने मांग की है बीडीपीओ साहब से और डीडीपीओ साहब से, दोनों का मैंने ये पत्र लिखा है, इसकी मेरे पास रिसीविंग है और इसकी जो एप्लीकेशन मैंने दी है, ये, ये पत्र है, आप इसको देख सकते हो।
हम्म। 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 जी।
इसकी जो है <clears throat> मैंने बीडीपीओ साहब को भी निवेदन किया कि इसकी जांच कर लो एक बार आके मटेरियल। मैंने ठेकेदार को बोला, एक मिनट dharmu जी, मैंने ठेकेदार को बोला, मैंने कहा भाई इसने जो है मसाला थोड़ा ठीक ला ले, ये ईंट ने थोड़ी बढ़िया ही मंगा ले, थोड़ा कौन से ग्रेड की लगा रहा पूछे, तो बोला ये तो न्यू लगेंगी।
नहीं नहीं लेकिन लेकिन हाँ जी। हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने उससे कहा, मैं न्यू लगेंगी तो भाई इसकी जांच कराऊंगा फिर मैं।
हम्म।
बोला तुम मैंने धमकी दे है मैं कहा धमकी वाली बात नहीं है, ये ठेकेदार था जी इधर से, ये भ्रष्टाचारी जो है ठेकेदार, ऐसे लोगों को जो गलत काम करते हैं ना, काची पिल्ली ईंट गांव में लगा के हमारे आने वाली पीढ़ियों का भविष्य को बर्बाद कर रहे हैं, ऐसों का तो जो है ना पूरा का पूरा जो है लाइसेंस रद्द कर देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
मैं ये हरियाणा सरकार से डिमांड करता हूँ।
हम्म। चलो भाई, बहुत बड़ी बड़ी बात लेकर कान लग रही है। और तारी अपनी के राय है प्रदेश की जनता के जो नुमाइंदे हैं उन तय, यानी कि जो मतदाता हैं जो खास तौर पर, या गांव के जो लोग हैं सूझबूझ वाले, क्योंकि घनखरे गांव वाले तो बेरा को नहीं, गांव के भोले भाले लोग उन्हें न्यू को नहीं बेरा भी ई टेंडरिंग है के सौदा कौन सी चिड़िया है। तो भाई कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर लिख दियो अगर भैया जो ई टेंडरिंग है या गांव के भले के लिए है या फिर गांव के विकास की गति इसमें रुक जाएगी। पंच और sarpanch इसमें नाराज क्यों हैं? और जो, अ, रोहित भाई, जो रोहित भाई की जो बात है इनमें कितना तंत्र हमने लग गया, इनकी बात सही है और गलत है।
हाँ जी, इसमें dharmu जी, dharmu जी इसमें ये एक चीज और है, ये मतलब वास्तव में भ्रम फैलाया जा रहा है कि इससे ऊपर के हमारी पावर छीन ली, 2 लाख से ऊपर ना हमारे को काम करने का कोई मौका नहीं दे रही सरकार, जबकि सच्चाई ये है 2 लाख रुपए से ऊपर के काम भी अभी जो है ई, ई टेंडरिंग का जो है साइट जो है वो खुली हुई है।
हम्म। हम्म।
ये जानबूझ के sarpanch काम को रोक रहे हैं, गांव के काम नहीं होने दे रहे, अपनी जो है अपनी मांगों को, अपनी नाजायज मांगों को मनवाने के लिए। ये काम इतिहास में ऐसा हुआ है। अगर देखिए भ्रष्टाचार को रोकना है तो शुरुआत तो कहीं ना कहीं से करनी पड़ेगी, ठीक है। ये इस छोटे स्तर से भी शुरुआत हो रही है तो ये बहुत अच्छा कदम है सरकार का।
हम्म। चलो चलो इन तस्वीरों पर छोड़ा भाई, लेकिन कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दियो, क्योंकि जो भ्रष्ट है वो केवल पंच और sarpanch को नहीं होता, भ्रष्ट कोई भी उसका है, भ्रष्ट बहुत बड़ा पॉलिटिशियन, कोई विधायक है, एमपी है, या फिर जो अधिकारी हैं जिनका भरोसा ई टेंडरिंग का सिस्टम छोड़ा गया है, वह को सारे ईमानदार हैं। तो ओड़े भी वही पॉलिसी और राइट टू रिकॉल की अगर मैं बात करूं तो जो चीज़ें पंच और सरपंचा के ऊपर थोपी जाने लग रही हैं वह चीज़, अ, अधिकारियों के ऊपर भी लागू होनी चाहिए।
पूर्व पंच है जी, पूर्व पंच।
तो फिलहाल जो है इन तस्वीरें बताती छोड़कर जाने लग रहे हैं भाई, वीडियो ने जी ला के शेयर कर दियो और जितना तारा समझ में आया हो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिख दियो, कर दियो शेयर। मैं हूं तारा देसी पत्रकार dharmu। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान और जय गांव।